से पहले देख सके जब हिंदू की आपसी फूट और घमर्ण ने इन चुर वी राजाओं को कभी एक मत और एक साथ नहीं होने दिया तो बैचारे अकेले मोधी क्या कर लेंगे सभी देश दुरुही मिलकर इसे भी गिरा देंगे हमारा देश सैकडों हजारों साल से विदेशी आकरमणों को जेल रहा है कभी हम सनातनी पूरे विश्व में फैले थे आज इसी आपसी फूट के कारण भारत में भी अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं ये आकरी मौका है फिर कोई नरेंद्र मोदी जैसा हिंदू आदी शाशक नहीं मिलेगा मन की हल्दी घाटी में राणा के भाले डोले हैं यू लगता है चीक चीक कर वीर शिवाजी बोले हैं पुर्खो का बली दान घास की रोटी भी शर्मिंदा है कटी जंग में सांगा की बोटी बोटी शर्मिंदा है खुद अपनी पहचान मिटा दी कायर भूके पेटों ने तोपी जाली दार पहन ली हिंदू ओके बेटों ने सिर पर लानत वाली चट से खुला ठिकाना अच्छा था तोपी गोल पहनने से तो फिर मरजा ना ही अच्छा था मतुरा अवद पूरी घायल है काशी घिरी कहारों से यदकुल गट बंदन कर बैठा कातिल नादिर शाहों से कुछ वोटों की खातिर लजजा आई नहीं निठलों को कडा कलावा और जने हुँ बेज दिया कठ मुलों को मुख से आह तलक नहीं निकली धर्मद्वजा के फटने पर कब तुमने आसू छलकाए गौमाता के कटने पर लगता है पूरी आजम की मननत होने वाली है हर हिंदू की इस भारत में सुननत होने वाली है जागे नहीं अगर हम तो ये प्रश्न पीडिया पूछेगी गन पकड़े बेटे बुर्खे से लदी बेटियां पूछेंगी बोलेंगी है आर्य पुत्र अंतिमुद्धार किया होता खतना करवाने से पहले हमको मार दिया होता सोते रहो सनातन वालो तुम सत्ता की गोदी में पर सांस आखरी तक भगवा की रक्षा हे तू लड़ूंगा मैं शीष कलम करवा लूंगा पर कलमा नहीं पड़ूंगा मैं सभी हिंदू उससे प्रातना है कि इस वीडियो को एक-एक हिंदू तक पहुचा दीजिए जय हिंदू जय श्री राम